हेलो दोस्तों, टुडे टॉपिक, आज का अपना टॉपिक है what is noise. Noise मतलब आवाज़। आवाज़ क्या होता है? During working safe level of noise, काम के दौरान कितना noise होना चाहिए हम उसके बारे में बात करेंगे। Comfortable sound level of noise, हम कितने लेवल पे हम काम कर सकते हैं एकदम कंफर्ट होके, उसके बारे में बात करेंगे। तो ये वीडियो आपको पूरा देखना है। तो साउंड के बारे में पूरा अच्छे से, कितने टाइप का साउंड मतलब कितने डीबी तक साउंड होता है वो सब हम बताएंगे, और कितने डीबी पर कितने टाइम तक आप काम कर सकते हैं वो भी हम बताएंगे। तो उसके लिए ये वीडियो आपको पूरा देखना होगा, और अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। सबसे पहले हम जानेंगे what is noise, मतलब noise होता क्या है। Noise means unwanted sound और loud discord. Hearing loss is usually gradual due to prolonged exposure to noise. Noise का मतलब है अनवांटेड साउंड, जो अनवांटेड जिसे हम चाहते नहीं है ना वो साउंड, मतलब जिसकी हमको ज़रूरत नहीं है जो साउंड की, उसी को हम क्या कहते हैं, noise कहते हैं। ज़ोर ज़ोर से आवाज़ हो, आवाज़ हानि आमतौर पर लंबे समय तक हम ज़ोर ज़ोर से जहाँ पे आवाज़ हो उसके हम संपर्क में लंबे समय तक रहते हैं, जिससे अपना हेयरिंग लॉस हो जाता है। यहाँ पे जो हेयरिंग लॉस है ना, लंबे समय तक ज़्यादा आवाज़ के बीच में हम रहेंगे तो धीरे धीरे अपना हेयरिंग लॉस हो जाएगा, उसी को हम क्या कहते हैं, noise कहते हैं। During working safe level of noise, काम के दौरान सेफ लेवल ऑफ noise मतलब noise का लेवल क्या है, हम उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो सबसे फर्स्ट में हम देख रहे हैं यहाँ पर ग्रीन 50 dB, 50 dB हम noise को क्या कहते हैं, आवाज़ को हम डीबी में मापते हैं। तो 50 dB comfortable sound क्या है ना, 50 dB पे हम डेसिबल, डीबी का फुल फॉर्म क्या होता है, डेसिबल। तो 50 dB पे हम एकदम कंफर्ट होके काम करते हैं। जो बात करते हैं हम नॉर्मली जो एक दूसरे से बात करते हैं वो noise कितना होता है, 50 dB। 75 dB non hazardous noise, 75 dB तक वो हमको नुकसान नहीं कर सकता। डॉग बार्किंग मतलब जो कुत्ता आवाज़ करता है, भौंकता है कुत्ता, वो 70 dB पे भौंकता है। उसका आवाज़ जो होता है ना भौंकने का, वो 70 dB मतलब उसको मापा गया तो 70 डेसिबल हुआ। 85 dB OSHA hearing protection regulation start here. 85 dB से क्या है, ओशा का रेगुलेशन यहाँ पे प्रोटेक्शन जो है हेयरिंग प्रोटेक्शन वो यहाँ पे लागू होता है, स्टार्ट होता है यहाँ से 85 dB से। हेयरिंग प्रोटेक्शन क्या क्या होता है, एयर प्लग या एयर मफ। एयर प्लग और एयर मफ हम काम करने के दौरान जहाँ पे ज़्यादा आवाज़ हो तो एयर प्लग या एयर मफ का हम इस्तेमाल करते हैं, जिसके वजह से ज़्यादा साउंड होता है तो अपने कान पे कोई उससे फ़र्क नहीं पड़ता। 95 decibel risk of hearing damage in 4 hours. 95 decibel अगर जब हम काम करेंगे डीबी पे तो यहाँ पर 4 घंटे में आपका हेयरिंग डैमेज हो सकता है, मतलब सुनने की क्षमता आपका 4 घंटे में ख़त्म हो सकता है।
जैसे ट्रक ट्रैफिक, ट्रक के जो साउंड होता है वो 90 dB या मोटरसाइकिल 95 dB। 95 dB motorcycle कौन, बुलेट मोटरसाइकिल जिसका साइलेंसर बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, तो ये 95 dB पे होता है, उसको मापा गया तो 95। तो 4 घंटे तक अगर ये डायरेक्ट आप इस तरह का आवाज़ सुनेंगे तो हियरिंग डैमेज हो सकता है, यहाँ पर सुनने की क्षमता आपकी ख़त्म हो सकती है। यहाँ पर हम देख रहे हैं 105 dB risk of hearing damage in 1 hour, 1 घंटे में क्या है यहाँ पे ख़त्म हो सकता है आपका सुनने की क्षमता और सुनने के मतलब हियरिंग डैमेज भी हो सकता है 1 घंटे में। 105 dB पे आप काम करेंगे तो यहाँ पे बहुत रिस्क है। हेडफोन्स 100 dB, और जब हम हेडफोन फुल आवाज़ करके 1 घंटे तक रेगुलर हम सुनेंगे तो यहाँ पे क्या है आपका हियरिंग डैमेज हो सकता है। 115 dB risk of hearing damage in 15 minute, 15 minute में 115 dB पे आप काम करेंगे तो 15 मिनट में आपका डैमेज हो सकता है सुनने का क्षमता। तो 115 dB यहाँ पे ये बहुत हाई रिस्क है। स्नो मोबाइल राइडिंग, एक गाड़ी होता है जो सैंड वगैरह पे हम चलाते हैं बीच पे, तो उसका आवाज़ 110 dB तक होता है वो गाड़ी का, तो ये बहुत ख़तरनाक है। 130 dB, 130 dB immediate pain threshold, मतलब 130 dB अगर आप यहाँ पर देख रहे हैं ये रेड रेड मतलब बहुत ज़्यादा खतरा, तो 130 dB ये क्या अचानक जैसे आपको सुनाई देगा तो आपका मतलब आपके कान में दर्द हो सकता है। फायर क्रैकर, बम वगैरह जहाँ पे हम फोड़ते हैं ना, 125 dB उसका आवाज़ होता है, तो बम की आवाज़ अगर अचानक सुनाई देता है तो यहाँ पर हेयरिंग लॉस हो जाता है या आपके कान के अंदर दर्द होने लगेगा। और हाई, एकदम high 160 dB immediate physical damage, मतलब इमीडिएट आपके कान से ब्लड वगैरह आ सकता है। Gun shot 140 dB, jack hammer, hammering जो करते हैं ना, जैक हैमर एक होता है दीवार वगैरह बीम वगैरह तोड़ने के लिए, उससे भी बहुत ज़्यादा आवाज़ होता है। तो यहाँ पे जो गन शॉट मतलब गन वगैरह हम चलाते हैं 160 dB पर, गन का जब टेस्टिंग होता है तो वहाँ पर हम एयर मफ लगा के उसका टेस्टिंग करते हैं। फर्स्ट टाइम उसका जो आवाज़ होता है ना, आवाज़ उसको कम किया जाता है, लेकिन गन शॉट में 160 dB तक आवाज़ आता है। तो यहाँ पे क्या है, डायरेक्ट आपके कान से ब्लड आ सकता है और आपका कान ख़राब हो सकता है। तो noise के बारे में हम आपको एकदम अच्छे से बताएं यहाँ पे, और आपको अच्छा भी लगा होगा और पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कितने पे कितना टाइम हमको काम करना चाहिए और मेरा हेयरिंग डैमेज कैसे हो सकता है, कितने टाइम में हो सकता है और कितने dB पे कितने साउंड dB रहेगा तो मेरा हेयरिंग लॉस हो सकता है। तो आपको अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए।